The Newsy में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आयुष गुप्ता। सत्रहवीं लोकसभा के तहत मोदी सरकार में चौसठ वर्षीय प्रताप चंद्र सारंगी को भी राज्य मंत्री बनाया गया है। बता दें कि जब sarangi शपथ लेने आए तो सबसे ज्यादा तालियां बजाई गई और इसके साथ ही सोशल मीडिया पर sarangi के तमाम किस्से वायरल हो रहे हैं। कोई उन्हें फकीर नेता कह रहा है तो कोई उन्हें बताता है कि ये orissa में sarangi orissa के मोदी के नाम से भी विख्यात है। पिछले कई सालों से समाज सेवा कर रहा यह शख्स पहली बार सांसद बना है और पहली ही बार मंत्री पद भी मिला है। bjp की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य भी sarangi हैं। sarangi का जन्म नीलगिरी से सटे गोपीनाथपुर गांव के एक गरीब परिवार में 4 जनवरी 1955 में हुआ। मोदी की तरह sarangi भी युवावस्था में सन्यासी बनने की राह पर निकल पड़े थे। वह रामकृष्ण मठ भी गए, लेकिन साधुओं ने उन्हें मां की सेवा करने की सलाह दी, जिसके बाद वो घर लौट गए। चेहरे पर सफेद दाढ़ी, कंबाल, साइकिल और बैग, यही sarangi की पहचान है। प्रताप चंद्र sarangi एकदम साधारण से प-, कपड़े पहनते हैं और आज भी अपने झोपड़े में रहते हैं। ग्राम पंचायत के हेडपंप पर स्नान करते हैं। ना तो इनके पास गाड़ी है, ना सुरक्षा को कोई तामझाम। पैसों और बाहुबल से चुनाव जीतने के मिथक को sarangi ने गरीबी और ईमानदारी से ध्वस्त किया है। करोड़ों खर्च कर अरबों कमाने का जरिया बन चुकी राजनीति में प्रताप sarangi कई बरसों से सादगी के हस्ताक्षर बने हुए हैं। बता दें कि सांसद बनने से पहले प्रताप चंद्र sarangi orissa की नीलगिरी विधानसभा सीट से 2004 और 2009 में विधायक रह चुके हैं। भगवा झंडा थामकर प्रताप sarangi दो बार orissa विधानसभा में भी बैठ चुके हैं, मगर ना तो इनके पास अपना बड़ा सा मकान है, ना कोई गाड़ी है और ना ही पुलिस की कोई फोर्स है। जहां दूसरे उम्मीदवार बड़ी-बड़ी गाड़ियों में बैठकर चुनावी कैंपेन कर रहे थे, वहीं sarangi ऑटो रिक्शा रैली करते थे। वह प्रोफेशनल मैनेजर से ज्यादा अपने पार्टी कार्यकर्ताओं पर निर्भर थे। बताया जा रहा है कि उन्होंने अपने चुनाव प्रचार में बिल्कुल भी खर्च नहीं किया। sarangi को उनके इलाके में अच्छी पकड़ है। प्रताप चंद्र sarangi 542 सांसदों में सबसे गरीब और आर्थिक रूप से कमजोर सांसद हैं, जिनके पास मोबाइल तक भी नहीं है। बालासोर लोकसभा सीट से sarangi 12,970 वोटों से अरबपति उम्मीदवार को हराकर विजेता बने हैं। वह पहली बार संसद पहुंचे हैं। हालांकि sarangi इससे पहले भी लोकसभा चुनाव में अपनी किस्मत आजमा चुके हैं, लेकिन 2014 में वह इसी सीट से चुनाव लड़े थे, लेकिन bjd उम्मीदवार जैना से हार गए थे। अपने चुनावी एफिडेविट में sarangi ने अपनी चल संपत्ति 1.5 लाख रुपए और अचल संपत्ति 15 लाख घोषित की थी। उनकी आय के स्रोत पेंशन और खेती है। sarangi ने शादी नहीं की। इनकी माता का पिछले साल देहांत हो गया था। इनका एक छोटा सा घर है और ये पूरे दिन साइकिल से घूमते हैं। The newsy में फिलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना ना भूलना। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलना। धन्यवाद।